सुप्रभात छात्रों, आज हम चीनी फेरीवाला जो हमारा पाठ था, आज हम उसका द्वितीय भाग पढ़ेंगे। कई वर्ष पहले की बात है, मैं तांगे से उतरकर भीतर आ रही थी और भूरे कपड़े का गट्ठर बाएँ कंधे के सहारे पीठ पर लटकाए और दाहिने हाथ में लोहे की गज घुमाता हुआ चीनी फेरीवाला फाटक से बाहर निकल रहा था। कई वर्ष पहले की बात है, मैं तांगे से उतर कर भीतर आ रही थी। तांगा अर्थात जो पूर्व में जो घोड़े द्वारा खींची जाने वाली जो गाड़ी थी उसे हम तांगा कहते थे। और भूरे कपड़े का गट्ठर बांधे बाएँ कंधे के सहारे, एक भूरे कपड़े का गट्ठर मतलब पोटली सी बांधकर बाएँ कंधे के सहारे पीठ पर लटकाए हुए, पीठ पर बाएँ कंधे पर लटकाया हुआ और दाएँ हाथ में लोहे की छड़ी घुमा, जो लोहे का गज अर्थात लोहे का जो छड़ी सी है उसे घुमाता हुआ चीनी फेरी वाला फाटक से बाहर निकल रहा था। जो फाटक था उससे बाहर निकल रहा था। संभवतः मेरे घर को बंद पाकर वह लौट लौटा जा रहा था। संभवतः जो मतलब फाटक अर्थात घर की ओर, घर से बाहर को निकल रहा था, जो गेट था, संभवतः मेरे घर को बंद पाकर वह लौटा जा रहा था। अर्थात क्योंकि वो बाहर से आ रही थी, अभी अभी भीतर को जा रही थी, तो उस घर को बंद देखकर वह वापस लौट रहा था। कुछ लोग मेम साहब दुर्भाग्य का मारा कुछ लेगा मेम साहब दुर्भाग्य का मारा चीनी। उसे क्या पता कि संबोधन मेरे मन में रोष की तरह तरंग उठा देता है। यह जो संबंध, उसे क्या पता कि कोई कुछ लेगा। उसने पूछा कि आप कुछ लोगे कि दुर्भाग्य का मारा अर्थात कोई उसका नहीं बिका, इसलिए दुर्भाग्य का मारा चीनी, वो जो चीन का जो युवक था, और उसे क्या पता है कि संबोधन जो उसने संबोधन किया वो मेरे मन में तरंग की तरंग उठा दिया। भैया, माता, जीजी, दीदी, बिटिया आदि न जाने कितने संबोधनों से मेरा पर, परिचय है पर और सब मुझे प्रिय है। मुझे न जाने कितने कितने जो संबोधन है, भैया, माता, जीजी, दीदी, बिटिया आदि, इतने आदि जो संबोधन मुझे प्रकट करते हैं, संबोध मुझे इन शब्दों से संबोधित किया जाता है, ये वही सब मुझे प्रिय हैं।
पर यह विजातीय संबोधन मानो सारा परिचय छिनकर मुझे गाउन में खड़ा कर देता है। मतलब जो ये उसने जो संबोधन किया मेम साहब करके, वह उन्हें विजातीय लगा, अलग लगा उनसे कि इस संबोधन से कभी उन्होंने उनको किसी ने संबोधित नहीं किया। इस संबोधन के उपरांत मेरे पास से निराश होकर लौटना असंभव नहीं तो कठिन अवश्य है। यह संबंध संबोधन करके उसने जो मेरे पास से अर्थात उन्हें एक रोष उत्पन्न हुआ, उन्हें एक अलग सा लगा कि ऐसा इसने क्यों संबोधन दिया और निराश इस संबोधन के बाद उसके मेरे पास से निराश होकर लौटना असंभव नहीं तो कठिन आवश्यक है क्योंकि उन्हें उसका यह संबोधन अच्छा नहीं लगा था। मैंने अवज्ञा से उत्तर दिया, मैं विदेशी फौरन नहीं खरीदती। मैंने उसे उत्तर दिया कि जो विदेशी कपड़े हैं, जो फौरन मतलब अलग बाहर देशों के हैं, मैं उनको या विदेशी सामान है उनको नहीं खरीदती। हम फौरन हैं, हम तो चाइना से आता है। वह कहने लगा कि हम फौरन हैं, क्या हम फौरन हैं, हम तो चाइना से आता है। कहने वाले के कंठ में सरल विस्मय के साथ उपेक्षा की चोट से उत्पन्न चोट भी थी, क्योंकि उसकी उपेक्षा हो गई थी और वह दर्द भी उसके उसमें दिल में था और उसको एक अजीब सा लगा। इस बार रुक कर उत्तर देने को कठिन से देखने की इच्छा हुई। इस बार थोड़ा सा रुक कर उन्हें जिसने उत्तर दिया अर्थात जो फेरी वाला था उसको आ, सही से देखने की इच्छा उनके अंदर उत्पन्न हुई।